दोस्तों, इस वीडियो में आप देखने वाले हैं कुछ ऐसी जॉइंट मशीनें जिनके आगे मजबूत से मजबूत चीजें भी टूट जाती हैं, जमीन के बाहर आ जाती हैं। वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक की सारी मशीनें हैं जिनका इस्तेमाल आप ड्यूटी वर्क के लिए आराम से कर सकते हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। नंबर 10, बॉर मशीनन B G two eight H. ये मशीन फाउंडेशन कंस्ट्रक्शन के लिए बनाई गई है। इसके बाद फाउंडेशन पर ड्रिलिंग करके सॉइल को डिस्टर्ब करने वाली प्रोसेस कंस्ट्रक्शन से पहले नहीं होगी। ड्रिलिंग के लिए इसके पास लिफ्टिंग की पावरफुल यूनिट है, जिसके साथ ड्रिलिंग टूल जमीन के अंदर खुदाई करते हुए धीरे-धीरे पहुंचता है और मटेरियल को आउट करता जाता है। इसके आउटर पर स्पाइडर लाइन बनी हुई है, इसकी मदद से ड्रिलिंग कर रहे टूल को घूमते हुए मटेरियल बाहर करने में आसानी होती है। इसके साथ आप मेटल की फाउंडेशन यूनिट को तैयार करके उसमें कंक्रीट डालकर फाउंडेशन के अंदर पहुंचा सकते हैं। इसके हाइड्रोलिक प्लेटफॉर्म यूनिट है जो जमीन पर मजबूती के साथ अपने हाथों को जमा लेती है, जिसके बाद आप इसकी बॉडी को जरूरत के हिसाब से रोटेट कर सकते हैं और आप इसके कैबिन में बैठकर इसे कंट्रोल कर सकते हैं और साथ ही इसके लिफ्टिंग बकेट को आप आउटर में कंट्रोलर लेकर भी कंट्रोल कर सकते हैं। फाउंडेशन के लिए ये एक बेहतरीन यूनिट है। नंबर 9, Bush rack T R K T one six eight zero eight. Land पर दो तरह के हैवी ड्यूटी वर्क को पूरा करने के लिए इस मशीन को बनाया गया है, जिसमें स्पीड के साथ रोटेट होती हुई आठ डिस्क इंक्लाइंड लाइन में एक के बाद एक लगी हुई है, जिस पर नुकीले दांत हैं। इसे आप अपने लैंड पर चलाकर लैंड क्लियरिंग का काम कर सकते हैं। अगर घास का, लकड़ी का और मिट्टी का घेराव आपकी जमीन पर बहुत ज्यादा हो चुका है तो आप अपनी जमीन से इन्हें हटाने के लिए इस मशीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। खेत में हल चलाने के लिए भी आप इस मशीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी नुकीली ब्लेड और घूमते हुए ये फूल खेत की मिट्टी को नई फसल के लिए अच्छे से तैयार करने में सक्षम है। ये मशीन काम करते वक्त तो ज्यादा भी नहीं लेती है टाइम और इसका वर्किंग टूल इंक्लाइन शेप में बनाया गया है। इसके साथ आप कच्चे रोड के बीच में पड़े हुए कचरे को भी कोने में कर सकते हैं दोस्तों। नंबर 8, ब्लॉक फोर्कलिफ्ट। कंस्ट्रक्शन साइट पर काम को तेजी से करने के लिए बने बनाए बिल्डिंग ब्लॉक अब इस्तेमाल में लाए जाते हैं, जिनका लाना और ले जाना अगर इनका साइज बड़ा हो तो काफी मशक्कत भरा होता है। पर इस मशीन के साथ अब मजबूत से मजबूत, भारी से भारी और अच्छे खासे बड़े साइज का बिल्डिंग ब्लॉक भी आराम से एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। वैसे तो इस मशीन के 4 टायर हैं, लेकिन बहुत ज्यादा भारी मटेरियल से बने हुए ब्लॉक तो उठाने के लिए ये दो पैरों पर भी आ जाती है और उसे लिफ्ट कर लेती है। वर्किंग साइट पर हाई लोड लिफ्टिंग के लिए सेल्स लिफ्टिंग फीचर रखने वाली मशीन बहुत काम की है, जिसके साथ आप शिपिंग यार्ड पर कंटेनर भी रोटेट कर सकते हैं। नंबर 7, बॉर कट ऑफ वॉल। खुदाई करने के लिए कई सारी मशीनें बनाई गई हैं, लेकिन जब जमीन के नीचे ऐसी खुदाई करनी हो जहां खुदाई के लिए हमें वॉल बनानी है, तो ऐसे स्पेशल खुदाई के लिए इस मशीन को बनाया गया है, जिसका इस्तेमाल डैम बनाने सैलरी वॉल बनाने में और ऐसे ही होलोग्राफिक अंडरग्राउंड स्ट्रक्चर बनाने में करने के लिए किया जाता है। ये अपने वर्किंग टूल को काम पर लगाती है और उसके वर्किंग टूल के फ्रंट फेस पर full face cutting under math gear box वाले फाइबर टीथ लगे हुए हैं, जो मिट्टी का कटाव करके खुदाई करते हैं और सैलरी सिस्टम की मदद से मिट्टी मशीन के डिस्चार्ज पैनल तक पहुंच जाती है। खुदाई किए गए एरिया को वॉल बनाने के लिए भी आप इस मशीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। कंक्रीट का डिस्चार्ज करने वाली टूल और वॉल को सेट करने वाले सेटअप भी इसके साथ दिए गए हैं। वाटर स्टोरेज यूनिट तैयार करने के लिए ये एक बेहतरीन मशीन है। नंबर छह, डेमोनियो 2500। ये मशीन जायंट की तरह काम करती है। काम करने के लिए इस पर ड्रम टाइप टूल लगाए गए हैं, जो जमीन पर फैली हुई या अननेसेसरी जगह की ली हुई चीजें पूरी तरीके से गायब हो जाती है। इसके ड्रम जैसे फूल पर नुकीले दांत लगे हुए हैं। ये कम हाइट पर भी काम करती है और जमीन से दो मीटर ऊपर भी लैंड क्लियर के लिए इस पर दो टूल लगाए गए हैं। लैंड क्लियर करने वाली मशीन है ये और लकड़ियां और घास तो ये हटाती है, लेकिन जब पेड़ की कटाई के बाद बचे हुए तने का काम आता है तो इसके लिए कुल्हाड़ी लेकर लगना पड़ता है। लेकिन इस मशीन के साथ आपको कैबिन के बाहर भी नहीं आना पड़ेगा। पेड़ के मजबूत तने को आराम से टुकड़े टुकड़े करके काट देती है। जमीन पर मजबूती के साथ चीजों को हटाने का काम करती है। और आप अगर खेती के लिए जमीन तैयार करना चाहते हैं या बढ़िया वाला हल चलाना चाहते हैं, तब भी इस मशीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर पाँच, recycle dash V H U. Recycling एक ऐसी प्रोसेस है जिसके साथ खराब हो चुकी चीजों को नया रूप देकर उन्हें काम में लिया जाता है और रिसाइकलिंग प्रोसेस ऐसे ही कई सारे यूनिट के साथ एनवायरनमेंट को भी बहुत ही मदद करती है। मजबूत कार स्ट्रक्चर को तोड़ देने के लिए रिसाइकल यूनिट में मल्टीपल यूनिट मौजूद हैं, जिनके साथ सबसे पहले कार के मटेरियल को स्ट्रक्चर को पूरी तरीके से दबाकर तोड़ दिया जाता है, उसके टुकड़े टुकड़े कर लिए जाते हैं, जिसका बचा हुआ कचरा इस यूनिट द्वारा एक साथ अलग जगह पर रख दिया जाता है। टूटे हुए स्ट्रक्चर के सभी मटेरियल और पार्टिकल को पैनल पर रखकर अलग-अलग कर लिया जाता है, जिसमें मेटालिक मटेरियल को अलग किया जाता है और वायर केबल फाइबर की चीजों को अलग किया जाता है। इनकी स्किन को अलग करने के लिए इन्हें लिक्विड से गुजारा जाता है, जिसकी मदद से इन पर जमा हुआ कोरोजन हट जाता है, जहां से ये फिर से एक मोल्डिंग हो जाने वाले मटेरियल में तब्दील हो जाती है, जिसका इस्तेमाल कई सारी रिसाइकल द्वारा बनने वाली चीजों में किया जा सकता है। नंबर चार, बॉर मशीनन G M B H. Multiple storey building के लिए रखी जाने वाली न्यू काफी मजबूत होती है। इसके फाउंडेशन की तैयारी के लिए इस मशीन को बना रहा है। इसके बाद प्रोजेक्ट की गहराई कितनी ज्यादा है, ऊंचाई कितनी ज्यादा है और लंबाई कितनी ज्यादा है, बहुत मैटर नहीं करता। ये मशीन सभी कामों में वर्क कर लेती है। इसमें rotary drilling rings, trace cutter drilling and descenders जैसी चीजें दी गई हैं, जिनका यूज आप लार्ज स्केल पर माइनिंग के लिए भी कर सकते हैं। अर्बन एरिया में बड़े प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए टाइम की कमी को ये मशीन अच्छे से संभाल लेती है। इसके साथ फाउंडेशन तो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग के लिए तैयार हो ही जाता है, ज्यादा वक्त भी नहीं लगता।
नंबर तीन, Savannah model 1720। Conventional escalator method का इस्तेमाल करते हुए बनाई गई ये मशीन लैंड क्लियर करने का काम करती है। इस मशीन के साथ बड़े-बड़े पेड़ों के स्टंप को सिर्फ चार से पाँच मिनट के अंदर एकल की बड़ी जगह से रिमूव कर सकते हैं। ये मजबूत पेड़ों के स्टाफ को जमीन से जड़ों के साथ भी बाहर निकाल देता है। जॉन डियर के डोजर 1050 से इसे चलाया जा सकता है। इसका वर्किंग टूल काफी डिफरेंट शेप के हिसाब से बनाया गया है, तो डिस्क के नुकीले दांतों की वी शेप में रोटेट होती है और जिनकी मदद से स्टम्प फुल हो जाता है। एक दिन में इसके साथ आप 25 एकड़ की बड़ी जगह में इस तरह का पुल स्टंप का काम कर सकते हैं और मिट्टी को पूरी तरीके से क्लियर करके उसमें से इस तरह की चीजों को जमीन से निकाल कर ऊपर ला सकते हैं। नंबर दो, कैटरपिलर 257B। बर्फीले एरिया में जब बर्फ बहुत ही ज्यादा बरस जाती है तो बर्फ के अलावा सड़कों पर, घरों में, घरों की छतों पर कहीं भी कुछ भी नहीं दिखाई देता। लेकिन आवाजाही के लिए सड़कें तो खोलना जरूरी होता ही है और इसीलिए सड़क से बर्फ को हटाने के लिए ऐसी मशीनों को बनाया जाता है। ये मशीन एक डोजर मशीन है। इसके साथ सड़क पर जमे हुए बर्फ को सड़क के एक कोने पर करके सड़क को आवाजाही के लिए चालू करने का काम किया जा सकता है। ये मशीन बर्फ को एक तरफ करके रोड के साइड पर कर देती है। मजबूत और जमे हुए बर्फ को भी इसके साथ तेजी से हटाया जा सकता है। इसके अलावा डोजिंग के यहाँ और भी दूसरे काम कर सकती है। नंबर एक, कंक्रीट पल्वराइजर्स। कंक्रीट ब्लॉक के अंदर मेटेलिक वायर होते हैं। कंक्रीट के स्ट्रक्चर को अपनी जगह से सही ना बनने के बाद हटाना कंक्रीट के मजबूत स्ट्रक्चर और मेटेलिक वायर की वजह से काफी मुश्किल हो जाता है। इसीलिए इस मशीन को बनाया गया है जो कंक्रीट के मजबूत स्ट्रक्चर को तोड़ने का काम करती है। कंक्रीट से बने हुए बड़े-बड़े ब्लॉक जो काफी ज्यादा मजबूत होते हैं, ये आराम से तोड़ देती है। अपने दांतों के बीच में लेकर कंक्रीट ब्लॉक को आसानी से तोड़ देती है। अगर आप कंक्रीट ब्लॉक के टुकड़ों को बहुत ज्यादा छोटा करना चाहते हैं और छोटे-छोटे पत्थरों में उन्हें तब्दील करना चाहते हैं, तब इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। ये मेटेलिक वायर को भी तोड़ देती है और कंक्रीट के मजबूत स्ट्रक्चर को भी। दोस्तों, इस तरह की और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और लेटेस्ट वीडियोस के लिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारी वीडियोस आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। हम आपके कमेंट्स का इंतजार करेंगे। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। Good bye, bye bye.